दोस्तों, Business वही करना चाहिए जिसका आपको फ्यूचर पता हो, मतलब जो Business हमेशा चलना चाहिए। तो आज मैं ऐसे ही Business के बारे में आपको बताने वाला हूँ कि वो हमेशा आपका चलता रहेगा। तो अगर हम बात करें paver Block, जो आप अगर किसी हॉस्पिटल में गए हो, किसी पेट्रोल पंप पे या किसी के घर में, तो लाल कलर की बाहर जो टाइल्स रहती हैं या येलो कलर की, वो paver Block होते हैं। तो paver Block बनाने का Business काफ़ी अच्छा है, मतलब ईजी Business है, ना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट है। आप कहीं भी इसको खड़ा मतलब स्टार्ट कर सकते हो, ये नहीं है कि आपको मार्केट के बीच ही इसको स्टार्ट करना है। तो कंप्लीट मैं इसकी डिटेल आपको दूंगा कि इस Business को कैसे आप स्टार्ट कर सकते हो। पहले जगह कितनी चाहिए, इन्वेस्टमेंट कितनी है, मार्केटिंग कैसे करेंगे, प्रॉफिट कितना आएगा, रॉ मटेरियल क्या लगेगा, प्रोडक्शन कैसे करेंगे, सब चीज़ें इस वीडियो में मैं क्लियर आपको करूंगा। आठ से दस मिनट आपके लूँगा, लेकिन आप इस Business को स्टार्ट कर सकते हो क्योंकि एक Low Investment Business है और हमेशा चलता रहेगा। क्योंकि कंस्ट्रक्शन हमारे इंडिया में अभी डेवलपिंग कंट्री हमारी डेवलप्ड हो रही है धीरे धीरे, तो कंस्ट्रक्शन का काम चलता रहेगा, लोगों के घर बनते जाएंगे, नए नए पेट्रोल पंप बनते रहेंगे, डिमांड्स बढ़ती जाएंगी, तो ये काम आपका चलता रहेगा। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं। इस Business को स्टार्ट करने के लिए आपकी जो लोकेशन होनी चाहिए वो होनी चाहिए, अगर आप पाँच से दस किलोमीटर मार्केट से दूर भी हो चलेगा, लेकिन वहाँ एक रोड होना चाहिए। रोड इसलिए होना चाहिए क्योंकि जो आपका रॉ मटेरियल आएगा, अगर हम बात करें इसमें raw material, main raw material जो चाहिए होता है, सीमेंट चाहिए होता है, सैंड चाहिए होती है, एग्रीगेट और कलर्स वगैरह चाहिए होते हैं। तो अगर हम बात करें इसका जो ट्रक वगैरह आएगा वो वहाँ आपके एरिया में पहुँच जाना चाहिए, मटेरियल उतार के वापस आ सके, इसलिए आपको रोड साइड चाहिए, भले आपका पाँच से दस किलोमीटर ये दूर है। अगर आप एक सिविल इंजीनियर हो तो आपके लिए भी काफ़ी अच्छा ये business idea है। बाकी नॉन टेक्निकल पर्सन है उनके लिए भी काफ़ी अच्छा है क्योंकि इसकी डिमांड काफ़ी ज़्यादा है। और अगर हम बात करें इस Business को स्टार्ट करने के लिए आपको सिर्फ क्या करना है, दो ही मशीनें इसके लिए ज़रूरत पड़ती है। एक तो होती है हमारे मिक्सर मशीन, जो लोगों आपने मोस्टली घरों में भी देखी होंगी, लोगों के घर में रहती है। मैं आगे बताऊंगा इसकी कॉस्ट कितनी है, मशीन कहाँ से आप ले सकते हो, वो भी मैं आगे आपको बताने वाला हूँ। लेकिन जो मिक्सर मशीन आता है वो हमारा सत्तर हज़ार अस्सी हज़ार रुपये का आ गया। ऐसे तो आप इसको मैन्युअली भी मिक्स करके बना सकते हो, लेकिन अगर मशीन रहेगी तो प्रोडक्शन काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो सकती है और जल्दी जल्दी आपका काम उसका होता रहेगा। एक वो चाहिए, दूसरा चाहिए होता है इसके लिए वाइब्रेटर टेबल होता है एक, मतलब इसको मोल्ड आते हैं, इसके फ्रेम्स आते हैं। फ्रेम आपने देखा होगा इसमें जो टाइल आती हैं स्क्वायर शेप की भी आती हैं, जिगजैग भी आती हैं, इंटरलॉकिंग इंटरलॉकिंग भी आती हैं, काफ़ी ज़्यादा होती हैं। तो वैसे ही फ्रेम चाहिए होते हैं, वो पीवीसी के भी आते हैं, प्लास्टिक के भी आते हैं, लकड़ी के भी आते हैं, काफ़ी फ्रेम्स आते हैं। वो मैं आगे दिखाऊंगा आप कहाँ से बाय कर सकते हो, आपको कितने रुपये किलो वो फ्रेम आपको पड़ेगा, वो मैं आगे बात करने ही वाला हूँ। तो ये फ्रेम जो होते हैं इनमें कंक्रीट भर के इनको जो वाइब्रेटर टेबल होता है उस पर रख दिया जाता है। वाइब्रेशन से ये पूरे वाइब मतलब जीरो उसमें वॉइड्स रह जाते हैं और ये अच्छे स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं। जब एक बार ये मतलब बन जाते हैं उसके बाद इनको दूसरे या तीसरे दिन मोल्ड में से निकाल के इनकी क्यूरिंग की जाती है। 28 दिन इसकी तराई की जाती है, उसके बाद ये बेचने के लिए रेडी होते हैं। मतलब एक सिंपल Business हम जिसे बोलते हैं वो Business ये होता है। अगर मैं पूरी लिस्ट आपको बताऊं इसके लिए आपको क्या क्या चाहिए, लोकेशन आपको एक चाहिए, मतलब आपको कोई 500 से 1000 स्क्वायर फीट एरिया चाहिए, आपका जगह है तो ठीक है, साइड पे होगी चलेगी कोई दिक्कत नहीं, रोड चाहिए, नहीं तो आप इसको लीज पे भी ले सकते हो, एक जगह लेके आप इस Business को स्टार्ट कर सकते हो। दूसरा, आपको मिक्सर मशीन और वाइब्रेटिंग मशीन टेबल चाहिए। तीसरा, आपको एक जनरेटर आपके पास होना चाहिए कि अगर लाइट चली गई तो आप जनरेटर से काम कंटिन्यू रखें, वो जनरेटर एक होल्ड पे डीजल जनरेटर जो रहता है वो आपको चाहिए। बाकी आपको स्टॉकिंग के लिए सीमेंट मतलब आपको चाहिए, आप किसी भी कंपनी का यूज़ कर सकते हो। आपको 53 ग्रेड यूज़ करना है, हमेशा याद रखना, 43 या 53 ग्रेड यूज़ करना है। आप एसीसी का करो, अल्ट्राटेक का, जो भी आपको होलसेल से मिले अच्छा है, क्योंकि आपकी प्रोडक्शन कॉस्ट डिक्रीज हो जाएगी। फिर आपको सैंड चाहिए, एग्रीगेट चाहिए और कलर्स चाहिए, येलो कलर, रेड कलर, जिस कलर की टाइल आपको चाहिए उसके नीचे फेस पे वो कलर लगाया जाता है, जैसे आप वीडियोस में भी देख रहे हो। और वीडियोस में भी आपको पूरा प्रोसेस दिख रहा होगा। अभी मैं आपको एक बार इसकी मशीन दिखा देता हूँ, आप कहाँ से इसको बाय कर सकते हो, कैसे रहेगी। उसके बाद हम प्रॉफिट, मार्केटिंग और भी कुछ चीज़ें आगे मैं आपसे बात करूँगा। देखो, इसकी मशीन आप इंडिया मार्ट से भी खरीद सकते हो, काफ़ी कंपनी वहाँ अपनी एडवर्टाइजमेंट डाली होती है, आप कॉन्टैक्ट नंबर मतलब कर भी सकते हो। यहाँ कॉल नाउ लिखा है और गेट ए प्राइस। ये जो मशीन देख रहे हो फोर्स इंजीनियरिंग करके लक्ष्मी नगर कोल्हापुर में ये बेच रहे हैं। 2 लाख रुपए की ये मशीन है, इसमें आपका मिक्सर भी आ जाएगा और वाइब्रेट वाइब्रेटर टेबल भी आपका आ जाएगा और कुछ आपको मोल्ड भी दे देंगे। इनके पास आपको ऑटोमेटिक, सेमी ऑटोमेटिक भी मशीन मिल जाएगी और डेली आप प्रोडक्शन कर सकते हो, मतलब दस हज़ार से आ, कोई सात आठ हज़ार तक डेली बना सकते हो, मतलब 500 से हज़ार ब्लॉक एक घंटे की एवरेज से आप बना सकते हो इस मशीन में। ये सेकंड जो मशीन है ढाई लाख रुपए की, 2.3 लाख रुपए की, इसमें भी आप 500 से हज़ार ब्लॉक बना सकते हो पर घंटे। तो एक मतलब कैपेसिटी उसकी हर मशीन पे डिपेंड होती है। अगर मैं बात करूं तो आप ये ऑनलाइन फ़ोन करके भी बोल सकते हो। और आपको एक सेमी ऑटोमेटिक मशीन के साथ ही काम स्टार्ट करना चाहिए। धीरे धीरे जब प्रोडक्शन मतलब रिक्वायरमेंट ज़्यादा होगी तो आप ऑटोमेटिक या डबल मशीन कर सकते हो। तो ये Business आप मतलब अगर एग्जांपल में पकड़ के चलो 2 से 3 लाख रुपया इन्वेस्टमेंट करके इस Business को आप स्टार्ट कर सकते हो। अगर इस मशीन की हम बात करें 1.5 लाख रुपए का पूरा सेट आपको दे रहे हैं, जिसमें आपका मिक्सर भी आ जाएगा, वाइब्रेटर टेबल भी आ जाएगा, सब कुछ इसमें आपका आ जाता है। और ये 1 लाख रुपया में आपको इसका वाइब्रेटर टेबल जो आता है वो मिल रहा है। तो मतलब एक आपके पास Low Investment Business अगर आप सोच रहे हो कंस्ट्रक्शन के रिलेटेड, तो इससे अच्छा Business कोई नहीं हो सकता, तो आपको ये स्टार्ट करना चाहिए। अभी हम चलते हैं मोल्ड जो आते हैं वो अगर मैं बात करूँ 150 रुपया के जी आपको मोल्ड मिल जाएंगे।
उसमें जिग जैग होगा, आपका स्केयर होगा, कोई भी शेप आपको चाहिए, डेढ़ सौ से एक सौ साठ रुपये के जी के हिसाब से वो बेचे जाते हैं। आपको कई जगह पे सेट के हिसाब से भी बेचे जाएंगे, बीस रुपये तीस रुपये सेट, मतलब एक पीस। बाकी आप के जी के हिसाब से भी उसको ले सकते हो। अभी हम चलते हैं वीडियो में, उधर प्रोसेस और साथ में आपको दिखाता हूँ आप इसका प्रॉफिट कितना रहेगा और आपको मतलब मार्केटिंग कैसे इसकी करनी है। तो अगर इस बिज़नेस की मैं प्रॉफिट की बात करूं तो अगर नॉर्मली देखा जाए, मतलब लोकल स्ट्रीट में हम बात करें तो इसको बनाने का खर्चा जो एक paver Block को रहता है, अलग शेप का अलग रहता है, लेकिन एवरेज हम पकड़ के चले छः से सात रुपये का आपका एक शेप का पीस बनता है। और उसको हम मार्केट में बेचने जाएं, आपको वो दस रुपये से पंद्रह रुपये में बेचता हुआ मिलेगा। एम थर्टी ग्रेड का वो कंक्रीट होना चाहिए। तो उसमें आपका मतलब जो प्रॉफिट हम पकड़ के चले, आप उसमें तीन से आठ रुपये तक बचा सकते हो। मतलब आप पे डिपेंड है आप कितना, और डेली अगर आप हज़ार, दो हज़ार या तीन या दस हज़ार प्रोडक्शन कर रहे हो, उसमें आप काफ़ी, मतलब लोग इस बिज़नेस में दो से तीन लाख रुपया भी कमाते हैं, लाख रुपया भी, और पाँच छः दस लाख रुपया भी इस बिज़नेस में कमा रहे हैं। अगर आप इसकी प्रोडक्शन पे ध्यान दो, आप इसकी मार्केटिंग पे, और मार्केटिंग कैसे कर सकते हो आप, मार्केटिंग इतनी ज़रूरत नहीं पड़ती, आप बैनर्स बना लो, एक तो अपने एरिया में लगा दो, मार्केट में लगा दो, बाकी हार्डवेयर में, बाकी जो काम चल रहा है जहाँ भी कंस्ट्रक्शन का, वहाँ पे आप अपने सैंपल लेके दे के दिखा सकते हो और अपनी स्ट्रेंथ वगैरह भी उनको बता सकते हो कि ये paver Block की स्ट्रेंथ काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, आप चेक भी कर सकते हो, ठीक है। बाकी आप कॉन्ट्रैक्टर, मिस्त्री, इनसे टाई अप रखो, कहीं भी कहीं किसी, किसी को भी ज़रूरत पड़े तो वो आपको फ़ोन करे, आप उनको परसेंटेज भी दो अगर आपके थ्रू कोई माल जाता है, तो इस हिसाब से आप बना सकते हो। बाकी ऑनलाइन मतलब फेसबुक पे पेज रहेगा, Instagram पे, यूट्यूब पे, तो उससे भी आपके मटेरियल की पब्लिसिटी या मार्केटिंग होती रहेगी। तो एक काफ़ी अच्छा बिज़नेस है, आप इसको स्टार्ट कर सकते हो। Low Investment Business है। आपको मैंने इसमें क्या ना इतना प्रोसेस की ज़रूरत है, प्रोसेस भी छोटा ही है। आप दो आदमी के साथ ये काम स्टार्ट कर सकते हो, धीरे धीरे आदमी तीन चार करके आप इस काम को बढ़ा सकते हो। तो आपको आई होप पूरा आइडिया लग गया होगा कि क्या बिज़नेस है। तो इसके रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन होता है आप कमेंट करो। बाकी एक काफ़ी अच्छा बिज़नेस है, इस पर पूरी रिपोर्ट बनाओ, उसके बाद इस बिज़नेस को आप स्टार्ट कर सकते हो। तो उससे पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन जरूर दबा लेना। Thank you guys.